Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज की इस वीडियो में हम लोग The bee and the dove की story पढ़ने वाले हैं। छोटी छोटी इंग्लिश की story को पढ़ने से आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं, साथ ही साथ इंग्लिश के वोकेबलरी को इन्हेंस कर सकते हैं। तो let us start. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं The bee मतलब मधुमक्खी एंड the dove मतलब कबूतर, यानी कि मधुमक्खी और कबूतर की कहानी। Once there lived a bee and a dove on a tree near the river. इस सेंटेंस में ये जो सेंटेंस है ये past tense का है। कैसे पहचाना? क्योंकि यहाँ पे लिव नहीं लिखा है, बल्कि यहाँ पे लिव्ड लिखा है। लिव्ड का मतलब होता है रहते थे। वंस मतलब एक बार, अ बी यानी कि एक मधुमक्खी, आ मतलब यहाँ जहाँ पर भी ए लगा है, यानी कि जैसे कि यहाँ पे ए, ए बी लिखा है, यानी कि ए मतलब हो जाएगा एक, बी मतलब हो जाएगा मधुमक्खी, एंड मतलब हो जाएगा और, ए dove यानी कि एक कबूतर। On a tree, on a tree मतलब क्या हुआ? ऑन, यहाँ पे ऑन क्या है? ऑन ये प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन क्या होता है? देखिए प्रीपोजिशन होता है जो पोजीशन को बताए। Preposition. On a tree, a tree मतलब एक पेड़, ऑन मतलब पर, यानी कि एक पेड़ पर एक मधुमक्खी और एक कबूतर रहते थे। एक बार एक पेड़ पर एक मधुमक्खी एक कबूतर रहते थे। नियर द रिवर, नियर मतलब होता है पास, रिवर मतलब होता है नदी, यानी कि नदी के पास। सेंटेंस क्या हो गया? सेंटेंस हुआ एक बार नदी के पास एक पेड़ पर एक मधुमक्खी और एक कबूतर रहते थे। आप पहचानेंगे कैसे? क्योंकि यहाँ पे ईडी लगा है, लिव, लिव्ड लिखा है, यानी कि ये past tense की बात हो रही है, इसका मतलब था रहते थे। आगे देखिए क्या लिखा है, आगे लिखा है दे वर फ्रेंड्स, यानी कि दे मतलब क्या होता है? वे। वे क्यों? क्योंकि वो दो हैं इसलिए यहाँ पे दे लगा है। वर फ्रेंड्स क्योंकि वो दो थे इसलिए यहाँ पे वाज नहीं लगा है, वर लगा है, क्योंकि वॉज हमेशा सिंगुलर के साथ लगता है और यहाँ पे दो हैं, मधुमक्खी है और कबूतर है, इसलिए यहाँ पे वर लगा है, जिसका मतलब होता है थे, यानी कि वह थे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स मतलब मित्र, यानी कि वह मित्र थे। One day the bee felt thirsty. One day यानी कि एक दिन, The bee यानी कि जो मधुमक्खी थी, फेल्ट मतलब होता है लगी, फेल्ट मतलब क्या होता है? लगी। फील का ये सेकेंड फॉर्म है, फील का सेकेंड फॉर्म फेल्ट होता है, जिसका मतलब होता है लगी। थ्रस्टी मतलब होता है प्यास, यानी कि एक दिन मधुमक्खी को प्यास लगी।
It went to the river to drink water. It went यानी कि ये गो का सेकेंड फॉर्म है, वेंट जो है वो गो का सेकेंड फॉर्म है, इसका मतलब पास्ट की बात हो रही है। वेंट लगा है, इसका मतलब ये past tense है, इसका मतलब होता है वेंट का चला गया। It went to the river to drink water यानी कि वो पानी पीने नदी पर चली गई। Drink water, to drink water मतलब पानी पीने, टू ड्रिंक वाटर यानी कि पानी पीने, ड्रिंक मतलब पीने, वाटर मतलब पानी, यानी कि वो पानी पीने नदी पर गई। By chance the bee fell into the water. By chance यानी कि संयोग से, the bee fell into the water, fell मतलब होता है गिरी, यानी कि बाय चांस संयोग से जो मधुमक्खी थी वो पानी में गिर गई। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि जो मधुमक्खी थी वो उस पानी के अंदर गिर गई। ठीक है, आगे देखिए, it wings got wet. It wings, wings मतलब होते हैं पंख, गॉट वेट मतलब होता है गीले हो गए, यानी कि जो उसके पंख थे वो गीले हो गए, मतलब उसके पंख गीले हो गए। It could not fly, it could not fly यानी कि वो उड़ नहीं सकती थी, उड़ नहीं सकती थी, could not लगा है, could not मतलब सकती थी, यानी कि वो उड़ नहीं सकती थी या वो उड़ नहीं सकी, इसका दोनों ही अर्थ होगा। सकता यानी कि देखिए सकता होता है कैन मतलब, और सका मत कुड मतलब होता है सका। It could not fly यानी कि वो उड़ नहीं सकी, या ये मतलब ले लीजिए, या ये कह सकते हैं आप कि वो उड़ नहीं सकती थी, दोनों ही सही होंगे यहाँ पे। The current of the river was strong, यहाँ पे कह रहे हैं जो रिवर का करंट था, करंट मतलब बिजली वाला करंट नहीं, बल्कि जो उसका बहाव था, यानी कि जो पानी का बहाव था, जो रिवर का बहाव था, या जो उसकी धारा थी, दोनों ही मीनिंग यहाँ पे सही आएगी। The current of the river यानी कि उस नदी की जो धारा थी वो तेज़ थी, वॉज स्ट्रॉन्ग यानी कि थी तेज़। The current of the river, of मतलब की, रिवर मतलब नदी, यानी कि नदी की जो धारा थी वॉज मतलब थी, स्ट्रॉन्ग मतलब यहाँ पे तेज़, यानी कि नदी की धारा तेज़ थी। The dove saw that the life of the bee was in danger. The dove यानी कि जो कबूतर था उसने देखा, the dove saw, saw मतलब क्या होता है देखा, ठीक है, सी मतलब देखना और सॉ मतलब देखा, यानी कि कबूतर ने देखा, the dove saw यानी कि कबूतर ने देखा, दैट मतलब कि, the life of the bee यानी कि ज़िंदगी उस मधुमक्खी की, the life of the bee यानी कि मधुमक्खी मधुमक्खी की ज़िंदगी वॉज इन डेंजर, वॉज मतलब थी, इन मतलब अंदर, डेंजर मतलब खतरे में थी, यानी कि मधुमक्खी की कबूतर ने देखा कि मधुमक्खी की लाइफ, मधुमक्खी की ज़िंदगी खतरे में थी। The dove plucked a leaf from the tree. जो कबूतर था उसने, प्लक मतलब होता है तोड़ना और प्लक मतलब तोड़ा, ठीक है, यानी कि कबूतर ने एक पत्ती तोड़ी फ्रॉम the tree, from मतलब से, ट्री मतलब पेड़ से, यानी कि कबूतर ने एक पत्ती तोड़ी फ्रॉम द ट्री यानी कि पेड़ से, एंड और dropped it near the bee. Dropped मतलब देखिए ड्रॉप मतलब होता है, यानी कि ड्रॉप मतलब होता है गिराना और ड्रॉप मतलब गिराया। तो यहाँ पे है कि और उसने वो जो पत्ती थी वो गिराई नियर the bee, यानी कि मधुमक्खी के पास उसने उस पत्ती को गिराई, गिराई, ठीक है, उस पत्ती को गिराया मतलब कबूतर ने उस पत्ती को गिराया। The bee climbed, climbed देखिए क्लिम्ड मतलब होता है, क्लिम्ब मतलब होता है चढ़ना और क्लिम्ड मतलब हो जाएगा चढ़ गई, यानी कि जो बी थी, जो मधुमक्खी थी वो चढ़ गई। अप मतलब होता है ऊपर, द लीफ यानी कि पत्ती के ऊपर वो मधुमक्खी चढ़ गई। It dried its wing, its wing यानी कि उसने अपने जो प-, जो पंख थे वो उसमें सुखा लिए। एंड फ्लू, फ्लू मतलब हो गया उड़ गई, फ्लू मतलब उड़ गई, अवे मतलब दूर, और वो दूर उड़ गई। It thanked the dove for saving its life, यानी कि उसने शुक्रिया किया, थैंक्ड यानी कि उसने शुक्रिया किया, पास्ट टेंस। The dove यानी कि कबूतर का उसने शुक्रिया किया फॉर सेविंग इट्स लाइफ यानी कि अपनी, यानी कि अब उसकी लाइफ बचाने के लिए उसने कबूतर का शुक्रिया किया। अब देखिए आगे क्या है, a few days later, a few days later मतलब होता है कि कुछ दिनों के बाद, ठीक है, अ फ्यू डेज लेटर यानी कि कुछ दिनों के बाद, a hunter came to the forest, came यहाँ पे कम किए सेकेंड फॉर्म में केम, अ हंटर यानी कि एक शिकारी, अ हंटर यानी कि एक शिकारी, केम टू द फॉरेस्ट यानी कि जंगल आया। He saw the dove, he saw यानी कि उसने देखा, एक उसने देखा कबूतर को, ठीक है, ही सॉ, सॉ मतलब होता है देखा, ठीक है, सॉ मतलब होता है देखा, सी मतलब होता है देखना, तो उसने देखा कबूतर को। He took an aim at the dove, took an aim मतलब होता है कि निशाना साधा, उसने ही मतलब उसने निशाना साधा at the dove, at the dove यानी कि कबूतर पर। The bee saw that the life of the dove was in danger, यानी कि मधुमक्खी ने देखा दैट मतलब कि जो ज़िंदगी है कबूतर की, the life of the dove यानी कि ज़िंदगी है जो कबूतर की, वॉज इन डेंजर यानी कि वो ख़तरे में थी। It flew down यानी कि वो नीचे की तरफ, डाउन मतलब नीचे की तरफ वो उड़ी। And stung the hunter, stung the hunter यानी कि उसने हंटर शिकारी पर क्या करा, वो जो डंक थी, स्टंग मतलब डंक मार दी, मार दिया, यानी कि उसने क्या करा, डंक मार दिया हंटर पर यानी कि शिकारी पर, on his hand, his hand मतलब उसके हाथ पर, ऑन हिज हैंड यानी कि उसके हाथ पर उसने डंक मार दिया।
The hunter felt pain. The hunter felt pain यानी कि शिकारी को दर्द हुआ। The gun went off but it missed the aim. Missed मतलब चूकना, the M मतलब निशाना, यानी कि द गन वेंट ऑफ यानी कि गोली चली लेकिन निशाना चूक गया। The dove heard the sound of the gun यानी कि उस कबूतर ने, जो कबूतर था उसने बंदूक की आवाज़ को सुना, उसने सुना and flew away thanking the bee और मधुमक्खी को धन्यवाद देते हुए वो उड़ गया, दूर उड़ गया। ठीक है, थैंकिंग The bee यानी कि मधुमक्खी को उसने धन्यवाद दिया, शुक्रिया किया और वो दूर उड़ गया। तो इससे मोरल क्या मिलता है कि डू गुड हैव गुड, यानी कि अच्छा करोगे तो अच्छा ही होगा। इस story में यही है कि आपने पहले अच्छा करा तो आपके साथ भी अच्छा हुआ।